हरियाणा पंचायत चुनाव चुनाव घोषित और सरपंच चुनने में अब बहुत बड़ी मुश्किलों का सामना सरपंचों को करना पड़ेगा, क्योंकि सरपंच चुनने की प्रक्रिया को पूरा का पूरा बदल दिया है। जी हाँ, ऐसी खबर के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और हमारी वीडियो को लाइक शेयर कीजिए ताकि सभी को नई खबर पता चल सके कि आने वाला जो समय है उसमें सरपंच चुनने की प्रक्रिया को पूरा का पूरा बदल दिया गया है और इस प्रक्रिया ये पहले वाली प्रक्रिया से बिल्कुल अलग है और ये बहुत ज़्यादा डिजिटल हो गई है और पहले वाली बिल्कुल इससे अलग थी और वो आसान भी थी, पर अब जो है इस प्रक्रिया के अंदर दूसरा ही बहुत बड़े बड़े बदलाव कर दिए गए हैं जो मैं वीडियो के अंदर बताऊंगी। तो वीडियो को पूरा देखिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हरियाणा पंचायत चुनाव में बहुत बड़े बड़े बदलाव कर दिए गए हैं। पंचायत चुनाव के दौरान ईवीएम मशीन में गड़बड़ी को लेकर तरह तरह की शिकायतें सामने आती रही हैं। बूथ के कुल मतों से अधिक मतदान ईवीएम नेताओं की गाड़ी में पाया जाना, ये बहुत बड़ी अब दिक्कतें आ रही हैं और इस जैसी घटनाएं लगातार सुर्खियों में बनी रहती हैं। इन सब के बीच पहली बार पंचायती राज संस्थाओं के छठे आम चुनाव पंचायत समिति सदस्य चुनने के लिए हरियाणा के अंदर भी अब ईवीएम मशीनों को लगाया जाएगा। पंचायत समिति सदस्य चुनने के लिए भी हरियाणा का मतदाता ईवीएम का प्रयोग करेगा। अभी तक सरपंच और जिला परिषद की वोटिंग इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन से करवाई जाती थी, पर अब ऐसा नहीं होगा। अब इनमें बदलाव कर दिए गए हैं। अब पहली बार पंचायत समिति चुनाव में ईवीएम मशीनें इस्तेमाल होंगी। वर्ष 2016 में हुए पंचायत चुनाव में रेवाड़ी और पंचकुला में जिला परिषद सरपंच, पंच और पंचायत समिति सदस्य चुनने के लिए ईवीएम मशीनों के बटन दबाए गए थे। अब आम चुनाव में वोटर जिला परिषद, पंचायत समिति और सरपंच चुनने के लिए इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीनों का प्रयोग होगा, इनके माध्यम से वोट डलेंगे। और इसके अलावा जो 20 अप्रैल को सुनवाई होनी है ओड इवन आरक्षण को लेकर हाईकोर्ट में 20 अप्रैल को मामले की सुनवाई होनी है। इस दिन सरकार ओड इवन आरक्षण में अपना पक्ष रखेगी, क्योंकि महिलाओं ने ओड रिजर्वेशन को रिजर्वेशन को यह कहकर चुनौती दे दी थी कि उन्हें इवन कैटेगरी में चुनाव लड़ने से वंचित नहीं किया जा सकता। याचिका में कहा गया है कि ओड नंबर या ओपन कैटेगरी, जो ओपन कैटेगरी है उसमें महिलाओं को चुनाव लड़ने से रोका नहीं जा सकता। इसके साथ ही हाईकोर्ट से अपील की गई है कि सरकार के इस फैसले पर रोक लगाई जाए।
नई ईवीएम से होगा मतदान और निर्वाचन आयोग इस बार चुनाव नई ईवीएम मशीनों से करवाएगा और इसके लिए जो मशीनें हैं वो बेंगलुरु से इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीनें खरीदी जाएंगी। और बताया जा रहा है कि आयोग जल्द से जल्द नई इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीनें मिलने वाली है आयोग को और चुनाव के कागज पत्र पोलिंग पार्टियों समेत अधिकारियों को चाहिए कि वो कलेक्ट कर लें। और निर्वाचन अधिकारी पिछले महीने चंडीगढ़ से ये ले आए हैं। और कितनी ईवीएम चाहिए पूछा आयोग ने। राज्य निर्वाचन आयोग ने रोहतक समेत प्रदेश के सभी जिला निर्वाचन अधिकारी कार्यालयों को पूछ लिया है, उनको पत्र लिखकर पूछा है कि पंचायत समिति की वोटिंग इस बार ईवीएम से करवानी तय हुई है। ऐसे में अधिकारी यह बताएं कि उनके पास कितनी इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन की ज़रूरत है। आयोग को सरपंच और जिला परिषद, जी हाँ, सरपंच और जिला परिषद चुनाव के लिए कितनी ईवीएम चाहिए ये बतानी होगी। और उसका तो पता है क्योंकि कई साल से ये चुनाव इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन से करवाए जा रहे हैं। पंचायत विभाग के मुताबिक इस बार चुनाव के लिए 900 के करीब बूथ बनाए जाएंगे। ऐसे में 2700 अतिरिक्त ईवीएम की आवश्यकता और पड़ेगी। जी हाँ, 900 के करीब जो बूथ बनेंगे उनमें 2700 एक्स्ट्रा अलग से ईवीएम मशीनों की ज़रूरत पड़ेगी। ये थे बहुत बड़े बदलाव। और अब की बार जो मतदाता हैं उनको और भी ज़्यादा सावधान होने की ज़रूरत है क्योंकि अब की बार इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीनें यूज़ होंगी। ये थे बहुत बड़े बदलाव। और इन सभी वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए ताकि हर किसी को नई खबर पता चल सके। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।